एक छोटा केंट हेलो दोस्तों मैं हूँ केंट और आज मैं ढूणने वाला हूँ गोल्डन बनाना यानि सनहरा केला जिसके लिए पार करना होगा पेड इसके बाद एक दिवार जिसमें आकार है और सबसे आखिर में जादूई पथर मेरा नाम है केंट मुझे मिलेगा बनाना हैं दी एंड मैं पेड के पास पहुँच गया यहां मुझे तीन फ्रूट्स यानि फाले कठ्थे करने है चलो मेरे साथ आओ यह हो गया एक, डो और तीन आपल्स ये है मैंने कर दिखाया दर्वाजा भी खोल गया अब अगला पड़ाओ है उस दीवार तक पहुचना जहां आकार बने है मैं तो चला बस पहुचने ही वाला हूँ अच्छा तो यहां मुझे आकर आकार ढूणना है और उसके बाद दीवार में उन्हें फिट करना है पता नहीं कर पाऊंगा या नहीं कोशिश करके देखता हूँ यह है ट्राइंगल यानि त्रिकोन नहीं यह तू गलत है स्क्वेर यानि चोकोर नहीं यह भी गलत है अब सोकल यानि गोल लगा कर दिखता हूँ मैंने कर दुखाया ये बरवाजा खुल गया अब अगला पड़ाओ है जादूई पत्थर चलो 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 मैं बहुत एक्साइटेड हूँ पत्थर नहीं वहां क्या होगा अरे यह क्या अच्छा पत्थर पर जो सेप बना है उसमें रंग बढ़ना है तो कौन सा रंग बढ़ना चाहिए ग्लू यानी नीला नहीं नहीं रेड यानी लाल हाँ यही कलर है हम सब को रोज एक आपर यानी सेप खाना ही चाहिए देखो कितना प्यारा लग रहा है न यह वाँ यह वाँ यह वाँ पड़ाओ भी पूरा हो गया तरवाजा खुल गया अब बस मुझे उस केले तक पहुचता होगा सुनेहरा केला मैं आ रहा हूँ मैं सारे पड़ाओ अच्छी तरह से पार कर चुका हूँ मज़ा रहा है अरे वाँ वो देखो केला हाँ कितना सुन्दर लग रहा है मिल गया अगली बार फिर मिलूंगा बाई बाई हेलो दोस्तों मैं आ गया आपका प्यारा से छुटकू से दोस्त केंटी एलेफिंट और जानते हैं आज मैं आपको क्या सिखाने वाला हूँ कोई गैस कर सकता है? चलो देखते हैं पहले मैं इस ब्लाक बोर्ड पर कच ड्रॉख करूँगा और गैस करना मैंने क्या बनाया है? ओ, कौन सा शेप है ये? कोई गैस कर सकता है? मैं बताता हूँ यह है rectangle यानि आयत आकार अब मैं इसमें एक दूसरे कलर की चॉक से कलर भर दीता हूँ तेखो कितना अच्छा लग रहा है ना वाउ अब बताओ यह कौन सा कलर है पिंक यानि गलाबी और गलाबी रंकी लॉली पॉप्स होती है सही का ना चलो दोस्तों अब दूसरे आकार की बारी है बताओ यह कौन सा आकार है आकार को शेप भी कहते है तो यह कौन सा शेप है यह है सा कल यानि वर्द अब मैं इसमें भरनी जा रहा हूँ रंग जिससे यह और भी ज़्यादा सुन्दर लगेगा और आपको गेस करना है कि मैंने इसमें कौन सा रंग भरा है कौन सा कलर है यह हाँ येलो यानि पीला जिस रंग का सूरा चानी सान होता है ये चलो फिर से गेस करो कि मैं क्या बना रहा हूँ बताओ बताओ कौन सा शेप है यह कोई गेस कर सकता है ये है स्क्वेयर यानी चोकुर अब मैं इसके अंदर एक प्यारा सा रंग बरने वाला हूँ अब तुम सबको इस रंग को पहचानना होगा तो कौन सा कलर है ये? बताओ, ये है ग्रीन यानी हरा जिस कलर की प्रोकली होती है अब मेरे पास तीन आकार हो गए अब मैं तीन आकारों से एक बस बनाऊँगा ये आया आयत उसके पाद गोले से टायर्ट और चोकुर की खिड़ किया अब थोड़ी सी फिरिशिंग दे देता हूँ और तयार है मेरे बस जो की जाने के लिए एक दम तयार है अब मैं जा रहा हूँ और अगली बार फिर मिलूँगा बाई बाई दोस्तों हेलो दोस्तों मैं आ गया आज मैं किसी से दोस्ती कराने आया हूँ उसका नाम है एलिपंजिल मेरा नाम है केंट मैं हुचुटकुसा एलिपंट तुम्हे करूंगा एंटरटेंट प्लीज बन जाओ ना मेरी फ्रेंड लेकिन मैं उपर कैसे आओ मुझे उपर आना है उपर आना है अब कैसे मिलूंगा तुमसे हाँ मेरी पास एक आइडिया है मैं ये एपल यानी सेप खा लेती हूँ इससे मेरी चोटी लंबी हो जाएगी वाँ देखा मैं इस लाल रंगी चोटी को पकड़कर उपर आ जाओंगा येस अरे नहीं नहीं आप आ रहा हूँ अब क्या करें अरे वो देखो मुझे तो अटिम नहीं काम दिया है इसे खा लेती हूँ देखा चोटी और बड़ी हो गई ये मैं पीली रंगी चोटी को पकड़कर उपर आ जाता हूँ अरे नहीं आप आ रहा अब क्या करेंगे पता नहीं रखो मेरी पास आइडिया है ये लो नाश पाती ठीक है जल्दी से सखा लो देखो मेरी चोटी और लंबी हो गई अब मैं जल्दी से हरे रंगी चोटी को पकड़कर उपर आ जाऊँगा अरे नहीं इससे भी काम नहीं बना मुझे नहीं लगता केंट तुम उपर आपाओगे अरे ये धम-धम-धम क्या आवाज कहां से आ रही है ये तो डाइनो अंकल है ये भी मेरे लिए भल लाए है ओ ब्लूबेरीज अब मैं नीले रंगी चोटी को पकड़कर उपर चरही जाऊँगा ये लो मैं आ गया ये पी मैं आ रहा हूँ चड़के हा रहा हूँ मैं आ गया बाइ बाइ दोस्तों हाँ मौसम भी कितना प्यारा है न अरे केंट कहां चला गया आ रहा हूँ आ रहा हूँ ये लो तुम सब की आइस क्रीम तुम तुम्हारे लिए स्ट्रॉबेरी लुकर मुमु तुम दोनों के लिए भी लेकर आ रहा हूँ मैं अब या रहा हूँ अरे ले ये क्या हूँ गया मेरी आइस क्रीम गया गया हाम सॉरी बात नहीं तुमने जान बुझ कर थोड़ी ना किया जलो अब जल्दी से कले लग जाओ ये देखो देखो मैं आइस क्रीम लेकर आ गया ये लो केंट मेरे प्यारी दोस्त चलो केंट अब तुम खुश हो तो इसी बात पर रिक प्यारा सा गाना सुना दो अच्छा थीक है तो सुनो मेरा नाम है केंट मैं हुचोटु सा ऐलेफिंट खुश रहरा है एक्सलेंट लेकिन रोना नहीं है रेलेवेंट एमोशन्स के बिना नहीं है एंटर्टेइन्मेंट मजा आ गया चलो एक्जाम्पल देता हूँ कभी-कभी तो गेम में हार जाने पर बहुत गुसाता है लेकिन जब हम अपने मन को शान्त करके अपने दोस्त को सौरी कहते है तो गुसा भाग जाता है चलो चलो भागो भागो चाओ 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 कभी-कभी हम बहुत खपरा चाते हैं कि हमारा कितना सारा काम बचाय कुछ समझ नहीं आता और तब हमारी टीचर हमारा साथ देती है और काम पूरा करने में हमारी मदद करती है बता है दोस्तों हम हमेशा एक जसा नहीं सोच सकते हम सब में सारी फिलिंग्स होती है ये बात हमें टीचर नहीं सिखाई है आप सोच दे होंगे न हम में क्या फिलिंग्स होती है लुको, मैं समझाता हूँ, कभी-कभी हम सब खुश होते हैं, कभी-कभी हम कुछ से में होते हैं, कभी-कभी दुखी होते हैं, तो कभी-कभी घबरा जाते हैं, पता एक दिन क्या हुआ, टिम को मस्ती करने थी, हम सब पिकनिक पर थे, और अचानल कुछ से हमें तरा दिया, व हमने उस दिन बहुत मज़े कि है आज मज़ा आ रहा है ना वो देखो गुपारे वाला चलो गुपारे घरीते हैं अरे यह बने क्यों लड़ रहे हैं बाप्रे बहुत गुष्से में लग रहे हैं सब इधर आ जाओ तेम तुम जाओ समझाओ यह लो और लडाई मत करो गुष् नहीं होगा अरे तुम लोग क्यों दुखी हो कि गुपारा लो और जल्दी से मुस्कुरा तादी मा यह लीजिए आपके लिए हरे वासम कितने खुश लगए हैं ना चाहिए जो भी हो जाए हमें हमेशा खुश रहना चाहिए और बाकियों को भी खुश रखने की कोशिश क करनी चाहिए हाँ बाइबाइ दोस्तों केंट आप से चल्दी मिलेगा है कि अलो दोस्तों मैं आ गया आपका प्यारा सा छिटकुसा दोस केंटी एलिफिंट आज मैं मिले में बहुत मस्ती करूंगा वाव कितने सारे खिलोने हैं आज तो बहुत मसाएगा पर लगता है यह स करना नीचे एक बीनेजने चाहिए मैं कर सकता हो मैं पकड़िया मैंने पकड़िया यह जल्दी-चल्दी-पुल के नहीं नहीं दोंगा चल्दी-श पनीस्सेलगा आपकड लिया यह वँजे पहली टिकेट मिल गई मतलब एक चैलेंज फूरा हो गया अब दूस्ती केट इसे भी पूरा करूँगा, आजान लगता है, ने, मुश्किल लगता है, डर लग रहा है, कैसे करूँगा, पर यही तो चालेंज है, अपनी डर से आगे बढ़ के चालेंज को पूरा करना, और ये, वी ही, देखो, मैंने पूरा कर लिया, अब मुझे मिलने वाला है मेरा इना यानि की दूसरी टिकेट, देखो मिल गई, मैंने हिम्मत दिखाई और मैं आगे बढ़ा और टिकेट मिल गई, दूसरा चालेंज भी पोरा हुआ, अब है तीसरा चालेंज यानि खुला हूप चालेंज, ये तो मैं असानी से कर लूँगा घुलू मोलू ना इसलिए, चलो चल करता हूँ, अरे गिल गया, फिर से कोशिच करके देखता हूँ, कोई बात ने, ये देखो, अरे वाँ, गुल, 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 और फेको, फेकते रहो, बहुत बढ़िया, मैं नहीं रुकूंगा, तीसरा चालेंज पूरा हूआ, टिकेट मिल गई, तीनो टिकेट मिल गई, चलो, ये लो, अब बस देखना है कि नमबर्स मैच करेंग या नहीं, काश मैच कर जाए, ये, नमबर्स मैच हो गए, मैं जीद गया, अरे वह, टेडी मिल गया, अब मैं चलता हूँ, फिर विलूंगा, बाई बाई, आप देख रहे हैं, आपका फेवरिट चोटा गेंट, झाल